हलो दोस्तों कैसे हो आप सब उमिद है ठीकी होंगे दोस्तों इस फिल्म का नाम है The Hurt ये फिल्म रिलीज हुई थी 2014 में और इसके IMDb रेटिंग है 6.5 out of 10 दोस्तों इस फिल्म के कहानी कुछ ऐसी है कुछ माफिया लोग इन लड़कियों को किड्नियाप करते है सबसे पहले आपको मिले दोस्तों कहानी की शुरुवात में दिखाये जाता है एक लेडी डॉक्टर एक लड़की को टेस्ट्यूप के तरीके से उसे प्रेगनेंट कर रहे होती है उसके बाद वहाँ पे एक गाड आ जाता है और उसके गले में पट्टी बाढ़ कर वो उसे घसीरते हुए वहासे लेकर जाता है जब वो गाड उसे वहासे लेकर जाता है उसी वक वो लड़की उस कमरे में देखती है कि वहाँ पर बहुत सारी लड़कियों का उनकी ब्रेस से दूद निकाल रहे होते है पून सब को देखके हैरान हो जाती है और वो गार्ड उसे कहता है कि इनके बाद तुम्हारी बारी आएगी उसके बाद वो गार्ड उसे वहाँ से लेकर जाता है और एक तेखाने में एक पिंजरे में बंद कर देता है वहाँ पे हम देखते हैं कि बहुत सारी लड़कियों को उन पिंजरों में बंद किया होता है उसी वक और एक गार्ड वहाँ पे एक लड़की को लेकर आता है उसका नाम होता है पोला दोस्तो ये लड़की इस फिल्म की मेन कैरेक्टर है दोस्तों ये दोनों गार्ड उस पॉला को उसे टॉर्चर करते हुए वहाँ पे नजर आते हैं उसके बाद पॉला को भी उस पिंजरे में बंद किया जाता है दोस्तों वहाँ पे हम देखते हैं कि पिंजरे में दो लड़कियों का ब्रेस से दूद निकाल रहे होते हैं उसे दर्द होने के कारण वो बहुत ज़्यादा चिला रहे होती है और उसी वक्ट डॉक्टर और गार्ड वहाँ पे आ जाते हैं उन लोग को पता होता है कि यह अब बच्चों को जनम देने वाली है वहाँ पे दूसरा गार्ड एक डबा लेके आता है दोस्तों वहाँ पे प लोगों को सिर्फ लड़की चाहिए होती है जिसके जर्ये बड़ी होने के बाद उस लड़की से उन लड़कियों का ब्रेस का दूद निकाल कर उनका फाइदा हो सके वहाँ पे पोला बहुत रो रहे होती है उसी वक्ट उसके बाजु वाली उसे सिंपती देने की कोशिश क पोला उसे कहती है कि मेरा गला दबा के मुझे मार दो मुझे अब जीना नहीं है लेकिन वो उसे इगनोर करती है कुछ देर बाद डॉक्टर और गार्ड वहाँ फिर से आ जाते हैं वहाँ पे पोला उस गार्ड को कहती है कि मुझे मार दो मुझे खतम कर दो मुझे अब जी लेकिन वो गार्ड उससे कहता है कि हम तुम्हें मार नहीं सकते क्योंकि उसमें हमारा नुकसान है। लेकिन उसी वक्त पॉला उससे किक मार के उसे नीचे गिरा देती है। उसी वक्त पॉला उसके पीचे से जाकर चेन से उस गार्ड को गला दबा कर मारने की कोशिश करती है। और धीरे धीरे वहाँ से निकलने की कोशिश करती है। जब पॉला उस कमरे से बाहर निकल जाती है वो और एक कमरा देखती है जहाँ पे एक गार्ड एक लड़की को मार रहा होता है। दोस्तो कोई लड़की इन लोगों के कोई काम नहीं आती तब वो लोग उसे वहाँ पर खतम कर देते है। पॉला उस सीन को देखकर बहुत घबरा जाती है और वहाँ से वो निकल जाती है। आगे जाकर पॉला को एक कमरा नजर आता है। वहाँ पर वो देखती है कि बहुत सारी लड़किया उस कमरे में बेहोश है और उन सारी लड़कियों के ब्रेस से जबरदस्ती दूद निकाला जा रहा है। दोस्तो पॉला को इनके बारे में पता नहीं चलता कि ये लोग यहाँ पर क्या करते हैं। लेकिन जब वो देखती है कि इन सारी लड़कियों का दूद निकाला जाता है तो और भी डर जाती है और वो रोने लगती है। थोड़ी दिर में वो अगले कमरे में चली जाती और एक लड़की और एक बच्ची वहाँ पर लाई हुई होती है। जब वो उस बच्ची के पास जा रहे होती है उसी वक एक गाड आकर उसको पकड़कर गसीटते हुए वहाँ से ले कर चाता है। کुछ देर बाद पोला को होस आ जाता है और वो वहाँ पर देखती है कि एक लड़की ने उस गार्ड को मार दिया है। वो उससे पूछती है क्या तुमने इसे मारा है। वो लड़की कहती है हाँ। लेकिन थोड़ी देर में वहाँ पे किसी की आने की आवाज आती है। और ये दोनों एक दरवाजे के पीछे छुप जाते है। दोस्तों वहाँ पे वही डॉक्टर आती है जो इन लोगों का ट्रीटमेंट करती है। पोला और वो लड़की दोनों भी उसको पकड़ लेते हैं और उस डॉक्टर के जबान को काट लेते हैं ताकि ये किसी को कुछ ना बताए। और उसके बाद ये दोनों घशिटते हुए उसी तैखाने में लेके जाते हैं जिस तैखाने में इन लोगों को बंद करके रखा हुआ है और उस पिंजरे में इसे बंद कर देते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि वो जो माफिया है जो इन लड़कियों को पकड़ कर उनका दूद निकाल रहा होता है, उन लोगों की जाच करने के लिए आ जाता है, जब वो माफिया वहाँ पे देखता है, कि सब ठीक चल रहा है, और वहाँ से वो निकल जाता है, उसके बाद पोला और वो लड़की दोनों भी वहाँ से चुपके से निकल जाते हैं, दोस्तों इसके फिल्म नहीं है ये एक documentary है जो एक सची घटना पे बनाए गई है बहुत सारे लोग बहुत सारे देशों में बहुत सारे गाय से जबरदस्ती दूद निकाला जाता है उनको जबरदस्ती प्रेगनेंट किया जाता है उनके बच्चों को जबरदस्ती मार दिया जाता है और जो उनके काम नहीं आती उसे कतल खाना भेज दिया जाता है यही सारे चलने वाले रैकेट पे ये डॉक्यमेंटरी बनाए गई है लेकिन दोस्तों यहाँ पर उन गाईयों के वज़ाए इन लड़कियों को दिखाया जाता है दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना शेर करना और सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं नेक्स फिल्म की कहानी में तब तक के लिए अपना खयाल रखना